Hey guys in this video I am breaking down the best trolleybacks in 2022 So guys सबसे पहले तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि इस वीडियो के अंदर trolleybacks से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स का solution दिया हुआ है एंड इस वीडियो के अंदर आपको इंडियास बेस्ट 7 trolleybacks देखने को मिल चाहेंगे जो कि लिटरली आपके बजट के साथ साथ आपको हर वो फीचर्स प्रोवाइड करते हैं जो कि एक highly trolleyback में होना चाहिए पाकि कभी भी आप trolleyback खरीने चाहें तो आप सबसे पहले उसके material के बारे में research करें मतलब normally two types के trolleyback होते हैं जिसमें first polyester material का बना होता है यानी soft sided वाला जिनमें हम extra cup day adjust कर सकते हैं क्योंकि ये totally stretch fabric से बना होता है और जो second आता है वो polycarbonate material से बना होता है जिसका outer side काफी hard होता है ये totallybacks waterproof, dustproof और normally fireproof body के साथ में आते हैं अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इनमें से best कौन सा है तो ये आपके budget और need के हिसाब से vary करता है मतलब अगर आप कम travel करते हैं तो आप polyester material की तरफ जा सकते हैं लेकिन आप ज्यादा traveling करते हैं तो आपको polycarbonate material की तरफ जाना चाहिए क्योंकि ये ज्यादा durable होते हैं in comparison to polyester material एक और बात in case ये आपके सामान को damage होने से बचाता है बाकि अगर trolley bag में आपको TA से लोक मिल जाए तो काफी बढ़िया है मतलब ये एक global security system है जिसमें यात्रियों का सामान सुरक्षित रहता है यानि security officers के पास आपका bag checking के लिए चला जाए तो वो इसे बिना damage किये universal की के थुरू open कर सकते हैं तो इस बात का आप ध्यान रखे बाकी वीडियो में तक बने रहना अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो guys सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे कि आपको इसी तरह की वीडियो उस देखने को मिलते रहे बाकी चलिए शुरू करते हैं आज कि इस वीडियो को So guys हमारी इस लिस्ट में एट नमर सेवन पे आने वाला ट्रॉली बैग आपको सफारी की तरफ से थोरियम देखने को मिलता है बाकी आपको बता दू सफारी भी टॉप ब्रेंट्स में से एक है जो की एरगोनोमिक डिजाइन के साथ साथ इनर मटीरियल भी काफी बड़िया यूज करते हैं और हमारी इस लिस्ट में ज़्यादा तर आपको सफारी के बैक्स देखने को मिल चाहेंगे बात करें इसके मटीरियल की तो यहाँ पे पॉली कारोबनेट प्लास्टिक मटीरियल का यूज किया है जो की शार्प एंटी स्क्रेच बोडी के साथ में आते हैं और इसी के साथ साथ कई सारे कमपार्टमेंट्स एंड पॉकिट्स देखने को मिलते हैं यहाँ पे प्लस पॉइंट है अल ओवर साइज यहाँ पे 26 एंचिस की दी हुई है मतलब की टोटल 57.5 लिटर तक की कैपेसिटी इस ट्रॉली बैग में आप कैरी कर सकते हैं लवर साइड में आप देख सकते हैं 4 विल्स दिये हुए हैं जोकि 360 रोटेशन के साथ में आते हैं नॉर्मली अगर आप टू विल्स वाले ट्रॉली बैग की तरफ जाते हैं तो वहाँ पे आपको इतनी स्मूधनेस नहीं मिलती एक और बात यहाँ पे आपको हमेशा टिल्ट करके ले जाना होता है और फॉर विल्स में ऐसा कुछ भी नहीं होता इस बात का ध्यान रखे बाकी ओल ओवर वेट अराउंड 3.8 केजी का है जोकि इसके साइज के साप से सही है अब बात आती है इसके सिक्योरिटी की तो यहाँ पे आपको टिये से फिक्सड लोक मिल जाता है जिसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ एंड लिटरली आज के टाइम पे टीए से लोग होना काफी जरूरी है बात करें इसकी प्राइस की तो ये आपको राउंड 3000 रूपीज में Amazon पर देखने को मिल जाएगा इस प्राइस देंच में ये भी काफी बड़िया ट्रॉली बैग है अगर आपको अच्छे खासी डूरेबिटी के साथ साथ एक बड़िया ब्रैंड की तरफ जाना है तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है वहाँ से जाके आपको अगें सफारी की तरफ से रे वोयाज देखने को मिलता है ये भी फोर वील्स के साथ में आने वाला 360 रोटीशन प्रॉली बैग है जिसमें आप इसके डिजाइन देख सकते हैं काफी बड़िया प्रिंटेड एर्गोनोमिक डिजाइन यहाँ पे आपको देखने को मि वारंटी है बाकी इसके माटिरियल में आपको हार्ट केस पॉली कार्बोनेट ब्लास्टिक माटिरियल का यूज किया है जो कि मैंने आपको इस्टार्टिंग में बताया है कि पॉली कार्बोनेट च्रॉली बैग ग्स वाटर प्रूफ, डस्प्रूफ खूफ है अगेंस्ट मैनिफेक्चरिंग डिफेक्ट्स सो यह यहां पे काफी बड़ी बात है अब बात करें इसकी प्राइस की तो यह आपको अराउंड तो यह आपके लिए काफी बड़ी बात है अगर आप इसे खरीदना चाहे तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखिये वहां से जाके आप इसे एजिली चेक आउट कर सकते हैं सो गई इस लिस्ट में एट नमर फाइब पे आने वाला ट्रॉली बैग आपको अमेरिकन टूरेस्टर की तरफ से देखने को मिलता है यह एक 68 सेंटिमेटर का हार्ड साइड स्पिनर लगेज है जो की टीएस लोक के साथ में आपको देखने को मिलता है लाकि बता दे की अमे क्रेमियम फेल प्रॉइड करती है कैपिसिटी में यहाँ पे आपको 60.1 लीटर तक की कैपिसिटी देखने को मिलती है जिसमें टू कमपार्टमेंट्स और मीडियम साइज के पॉकेट्स मिल जाएंगे टॉली बैक का ओल ओवर वेट अराउंड 3.9 केजी का है जिसमें आपक अराउंड 3,700 रुपीज में अमेजन पर देखने को मिल जाएगा इस प्राइस दिंच में यह ट्रॉली बैक भी काफी अच्छा है जिसमें आपको टीए से लोग भी देखने को मिलता है आप इससे कंसिडर कर सकते हैं मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे इजिली चेक आउट कर सकते हैं गाईज लिस्ट में एट नमर फोर पे आने वाला ट्रॉली बैक आपको अगेन अमेरिकन टूरिस्टर की तरफ से टूरिस्टर जियोर जिया देखने को मिलता है अब तक मैंने जितने भी ट्रॉली बैक बताए हैं उनमें से ये काफी बड़ा है मतलब ओलोवर 31 इंचेस का है और कैपेशिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको 108 लिटर की कैरिंग कैपेशिटी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है डेजाइन यहाँ पे आप देखी सकते हैं मूनलाइट ब्लू कलर कॉमिनिशन के साथ मे एलिगेंट लूक देखने को मिल जाता है और हाँ इसके आउटर साइड में इसक्रेच रेसिस्टेंट लियर देखने को मिल जाती है जो की बैक को इसक्रेच से बचाती है बाकी इनर साइड में आपको टू कमपार्टमेंट्स मिल जाते हैं जिसमें पैकिंग स्टेप्स के स साथ स्मॉल मीडियम एंड लार्ज साइज के पॉकेट्स मिल जाते हैं यहां पर आपको 4 360 रोटेशन वाले विल्स मिल जाते हैं जो कि लिटरली हेवी मटीयल से बनाए हुए है बाकी लॉक टाइप में आपको फिक्सड कॉमिनेशन लॉक मिल जाता है अब बात आती है इसकी की तो यहां पर आपको 3 years international brand warranty देखने को मिलती है बाकी बात करें इसकी प्राइस की तो यह आपको around 4,800 रूपीज में Amazon पर देखने को मिल जायेगा इस प्राइस जेंच में अगर आपको ज़्यादा कैपिसिटी वाला ट्रॉली बैग चाहिए तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखिए वहां से जाके आप इसे easily चेकाउट कर सकते हैं सुगई इस लिस्ट में एट नमर थिरी पे आने वाला ट्रॉली बैग आपको स्काय बैग की तरफ से स्काय बैग एसकेप देखने को मिलता है ये एक lightweight polycarbonate material से बना हुआ hard side trolley bag है और गाईज मुझे जो इसकी खास बात लगी वो है इसकी outer side design and color इसे एकदम unique concept से बनाया हुआ है मतलब कि इसका texture premium feel provide करता है size भी इसकी काफी body around 32 inches की है जिसमें all over capacity की बात करें तो ये bag easily 113 liter की capacity केरी कर सकता है बाकी wheels में यहाँ पे आपको strong durable four wheels मिल जाएंगे जो की 360 rotation के साथ में आते है and inner side में आपको two compartments के साथ साथ मैश जीपर pocket भी देखने को मिलती है जिसमें आपको अच्छा कासा space देखने को मिल जाएगा सबसे बड़ी बात यहाँ पे आपको high quality TSA लोक भी देखने को मिलता है जिसके just opposite side में protective guard मिलते है warranty में यहाँ पे आपको five years international brand warranty मिल जाती है अब बात करें इसकी price की तो ये आपको around 6,900 रूपीज में Amazon पे देखने को मिल जाएगा so guys इस price range में ये trolley bag भी काफी अच्छा है अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते है अभी guys at number 2 पे आने वाला trolley bag आपको मुकबरा की तरफ से limited edition देखने को मिलता है अब जो bag मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो highly recommended brands में से एक है प्राइज यहाँ पे आपको ज्यादा लग सकती है बट literally features wise ये काफी advanced trolley bag है material यहाँ पे आपको German macrolone polycarbonate का use किया है जो कि देखने में काफी hard लगता है बट मजबूती के साथ साथ ये काफी light weight भी है and design में यहाँ पे आपको finishing matte color combination मिल जाता है जो कि देखने में काफी premium feel provide करता है size यहाँ पे आपको थोड़ी कम लग सकती है बट इसी model में आपको large size के भी trolley bags देखने को मिल जाएंगे all over capacity की बात करें तो यहाँ पे आपको 36 liter की capacity देखने को मिलती है features में यहाँ पे आपको premium mesh, storage compartment, pocket for power banks जैसे कई features देखने को मिल जाते है बाकी wheels में यहाँ पे आपको hinomoto four wheels मिल जाएंगे जो कि आपको smoothly traveling करवाएंगे अब बात करें इसकी warranty की तो यहाँ पे आपको 6 years international brand warranty देखने को मिल जाती है तो यहाँ पे काफी बड़ी बात है अब बात करें इसकी price की तो यह आपको around 8500 rupees में amazon पर देखने को मिल जाएगा तो guys अगर आपका budget around 8000 rupees तक का है तो आप इसे consider कर सकते हैं क्योंकि यह long time durable trolley bag है बागी अगर आप इसे खरीदना चाहे तो link नीचे description में डाल रखिए वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं guys last number 1 पे आने वाला trolley bag आपको again मुकबरा की तरफ से देखने को मिलता है यह trolley bag limited edition से काफी advance trolley bag है मतलब कि आपको यहाँ पे काफी ज़्यादा compartments and space देखने को मिल जाते हैं बागी के मैंने आपको जितने भी features number 2 वाले trolley bag में बताये हैं वो सभी यहाँ पे same है बट थोड़ा color अलग है and size different है और warranty भी यहाँ पे आपको 6 years international brand warranty देखने को मिल जाती है अब बात आती है इसकी price की तो यह आपको around 12,000 रुपीज में Amazon पर देखने को मिल जाएगा इस price देश में यह trolley bag भी काफी बढ़िया है अगर आपको high brand के साथ साथ एक अच्छा premium trolley bag खरीदना है तो आप इसे consider कर सकते हैं मैंने link नीचे description में डाल रखिये वहाँ से जाके आप इसे easily check out कर सकते हैं So guys trolley bag खरीदने का अगर आपको कोई different criteria हो तो आप हमारी playlist को जाके check कर सकते हैं वहाँ पे आपको अलग-अलग price देंज के साथ से अलग-अलग trolley bags देखने को मिल जाएगे बाकी guys आज की इस वीडियो में इतना ही हम मिलते हैं किसी नई वीडियो में ऐसे ही किसी नई topic के साथ में किसी नई येजीव आपको को में इतना ही हमारी च ż आपको किसी नई किसी काल आपको उपको